मित्रो नमस्कार, मित्रो मैमित शर्मा ग्रेटर नर्डा, आज मैं आपको एक सच्ची कहानी सुनाना चाहता हूँ, हिंदुस्तान की आजादी से पहले घोड़ा बहुत ते दोड़ता था, लेकिन घोड़े की काबलियत कुछ गधों के मालिकों को हजब नहीं हुई, उन गध के मालिक ने की युक्ति सुझाई कि क्योंना हम सभी घोड़े के पैर में जंजीर बांदे, इससे घोड़ा तेज नहीं भाग सकेगा और गधा जीत जाएगा, यही हुआ, आजादी के बाद घोड़े के पैर में जंजीर बांदे और गधे को जिता दिया, यह जंजीर आज योग पिरतिभाव को दिन पिरतिदिन दस रहा है अगर 90% वाले चपड़ासी और 40% वाले अधिकारी बनेंगे तो इस देश का भविश्य क्या होगा इस विश्य गुरु भारत का भविश्य क्या होगा अगर ऐसा ही होता रहा, तो वो दिन दूर नहीं, जब इस देश में ग्रह युद्र का कारण आरक्षन बनेगा, अगर आप भी जातिगत आरक्षन मुक्त भारत चाहते हो, तो इस देश को, इस ओडियो को इतना शेर करें कि पूरे देश में ये ओडियो फैले, आपके और वाट्सप का बस एक स्टेटस हो, हमें चाहिए जातिगत आरक्षन मुक्त भारत, हम सब को चाहिए जातिगत आरक्षन मुक्त भारत, जैहिन, जै भारत, बंदे मातर,